मैं आपको विनम्रता पूर्वक ये कहना चाहता हूँ कि हर हकीकत शुरू में एक सपना होती है और जब करने वाले लग जाते हैं तो वो हकीकत होती है आज से लेड़ सो पॉने दो सो साल पहले नाना साब पेश्वा ने जब सपना देखा कि मैं देश को आजादी दिला कर रहूँगा तब लोग उनसे कहते थे ये शेटशिली के सपने क्यों देख रहे हो क्योंकि आजादी के लिए कोई तैयार नहीं था जब नाना साब पेश्वा आजादी का सपना देख सकते हैं उस दौर में जब हिंदुस्तानी कोई मुह नहीं खोल सकता था सरक पर निकल कर तो हम तो ये सपना आप देखी सकते हैं क्योंकि हम तो उनसे ज़्यादा बेतर इस्तिती पर और मैं मानता हूँ कि हर बड़े आद आदमी का सफना पूरा हूँ दुनिया के किसी भी बड़े आदमी का इतिहां हूँ